हेलो बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको संत कवि रैदास जी के पदों का वाचन करते हुए भावार्थ समझाऊँगी और प्रश्नोत्तर पर चर्चा करूँगी। बच्चों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। इस वीडियो को देखने के बाद बच्चों, अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो उनसे कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। संत कवि रैदास जी का सबसे पहले संक्षिप्त परिचय जानेंगे। इनका जन्म हुआ सन 1388 में और मृत्यु सन 1518 में। रैदास जी मध्य युग के महान संत थे। इनका जन्म बनारस में हुआ था। कबीर दास जी के समान ही ये भी मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा जैसे कर्मकांडों में विश्वास नहीं करते थे। इन्होंने ढोंग और आडंबरों पर तीखा प्रहार किया। इन्होंने मानव मन की पवित्रता और सच्चाई पर बल दिया। इनकी रचनाएँ सरल, व्यावहारिक ब्रज भाषा में रचित हैं, जिसमें अवधी, राजस्थानी, खड़ी बोली और उर्दू फारसी के शब्दों का भी समावेश है। समावेश यानी कि उनका भी मेल है, उनका भी मिश्रण है। इनके 40 पद सिखों के पवित्र धार्मिक ग्रंथ श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में सम्मिलित हैं। आइए पद का वाचन करते हैं। अब कैसे छूटे राम नाम रट लागी। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी जोत बरै दिन राती। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सो नहीं मिलत सुहागा। प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रे दासा। बच्चों, शब्दार्थ देखें। जाकी का अर्थ है जिसकी, बास खुशबू, है ना? घन बन घने काले बादल, मोरा मोर, चितवत माने देखना देखता है, चकोरा चकोर पक्षी, बाती माने बत्ती जिसे दीपक जलता है, जिसमें लौ उठती है बच्चों।
बरे जलती है, सोना ही माने सोना, जिसके आभूषण बनाए जाते हैं, सोना, स्वर्ण। सुहागा वह पदार्थ जिससे सोने को शुद्ध किया जाता है। बच्चों, सोना जो होता है, गोल्ड और जो होता है, वो शुद्ध नहीं होता, उसमें सुहागा मिलाते हैं तो अब उसे शुद्ध करते हैं। दासा दास, सेवक, है ना, सेवक। भावार्थ समझते हैं। कवि रैदास कहते हैं कि हे प्रभु, मुझे आपका नाम रटने की ऐसी आदत पड़ गई है जो अब किसी भी तरह से छूटती नहीं है। आप चंदन हैं तो मैं साधारण जल हूँ, जो चंदन के मेल से सुगंधित हो गया है। हे ईश्वर, आप ऐसे घने काले बादल के समान हैं जिसके दर्शन करके मेरा मन मोर नाचने लगता है। जिस तरह चकोर पक्षी चंद्रमा को देखकर प्रसन्न होता है, उसी प्रकार मैं भी आपको निहार कर प्रसन्न होता हूँ। आप ऐसे दीपक हैं जिसकी ज्योति दिन रात जलती रहती है। मैं स्वयं को धन्य मानता हूँ क्योंकि मैं उस दीपक की बाती हूँ। हे प्रभु, आप अमूल्य मोती हैं और मैं साधारण धागा हूँ, जिसमें अमूल्य मोती पिरोए जाने के कारण धागा भी सार्थक हो गया है। जिस प्रकार सोने के साथ सुहागे का मेल होने से वह निखर जाता है तथा आभूषण बनाने योग्य हो जाता है, उसी प्रकार मेरा जीवन भी आपकी भक्ति करने से सार्थक हो गया है। हे प्रभु, आप मेरे स्वामी हैं और मैं आपके चरणों का तुच्छ दास हूँ। इस प्रकार रैदास जी कहते हैं कि हे प्रभु, मैं तो ऐसी ही भक्ति करता हूँ। दूसरा पद है, ऐसी लाल तुझ बिनो कौन करे, गरीब निवाजु गुसैया मेरा माथे छत्र धरे। जाकी छोती जगत को लागे, ता पर तू ही ढरे। नीच ऊंच करे मेरा गोविंद, काहू ते ना डरे। नाम देव कबीर तिलोचन, सदना सैनु तरे। कहे रविदास सुनो रे संतो, हर जीव तै सभे सरे।
शब्दार्थ देखेंगे। लाल का अर्थ है स्वामी, प्रभु। कौन? कौन? गरीब निवाजू, गरीबों और दुखियों का हित करने वाला, गरीबों और दुखियों पर दया बरसाने वाला, उन पर दया करने वाला, उनकी सुनने वाला। गुसैया, गोसाई, छत्र, मुकुट, छोत, छुआछूत, ढरे, द्रवित होता है, तरे, तर गए, यानी कि मोक्ष पा गए। संतहु, संत जन, हर जीव माने प्रभु, सब है सरे, सब कुछ संभव है। भावार्थ देखेंगे। रैदास जी कहते हैं कि हे ईश्वर, जैसी कृपा आप करते हैं वैसी कोई नहीं करता। आप गरीबों को गले लगाते हैं, इसलिए कोई आपको गरीब निवाज कहता है तो कोई गोसाई कहता है। आप मेरे सिर पर छत्र के समान विराजमान हैं। जिन लोगों को निचली जाति का कहकर समाज छुआछूत करता है, आप उन्हीं पर कृपा करके उन्हें समाज में सम्मान दिला देते हो और आप किसी से डरते नहीं हो, अर्थात आप निर्भय हो। नामदेव, कबीर, त्रिलोचन, सधना तथा सैनु नामक भक्त आपकी भक्ति करके तर गए, अर्थात वे मोक्ष पा गए। वे सांसारिक बंधनों से मुक्त हो गए और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो गई। रविदास जी कहते हैं कि हे संतों, ध्यान से सुनो, प्रभु की कृपा से सब कुछ संभव हो जाता है। आइए बच्चों, अब हम प्रश्नोत्तर पर चर्चा कर लेते हैं। पहला प्रश्न, पहले पद में भगवान और भक्त की किन किन चीजों से तुलना की गई है, उनका उल्लेख कीजिए। बच्चों, उत्तर समझा रही हूं, आप स्वयं भी लिख सकते हैं। कवि ने भगवान और भक्त की अनेक चीजों से, अनेक वस्तुओं से तुलना की है। तुलना का अर्थ होता है बच्चों कंपैरिजन। वे कहते हैं कि ईश्वर चंदन है तो भक्त पानी के समान है, जिनके मेल से अंग अंग महकने लगता है। हे प्रभु, आप बादल के समान हैं तो आपका भक्त मोर के समान है। आप चंद्रमा के समान हैं तो भक्त चकोर पक्षी के समान है। आप दीपक की तरह हैं तो भक्त बाती के समान है। हे ईश्वर, आप सोने के समान हैं तो भक्त सुहागे के समान है। प्रश्न नंबर दो, दूसरे पद में कवि ने गरीब निवाजू किसे कहा है, स्पष्ट कीजिए। कवि ने गरीब निवाजू ईश्वर को कहा है, क्योंकि वह गरीबों, दीन दुखियों आदि सभी को गले लगाता है। उसकी दृष्टि में सभी एक समान हैं, वह पक्षपात नहीं करता। जो भी सच्चे दिल से ईश्वर की भक्ति, उसकी आराधना करता है, वह उस पर अपनी कृपा अवश्य बरसाता है। उसकी नजर में अमीर, गरीब, छोटे, बड़े, ऊंच नीच का कोई भेद नहीं है।
तीसरा प्रश्न, दूसरे पद की जाकी छोत जगत कौलागे, जगत जगत कौलागे तापर तू ही ढरे नामक पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। रैदास कहते हैं कि समाज में ऊँची जाति के लोग निम्न जाति के लोगों के साथ छुआछूत करके उनकी उपेक्षा करते हैं, उनका तिरस्कार करते हैं। इस कारण उन्हें समाज में अपमान झेलना पड़ता है। किंतु निम्न जाति के वो लोग जो ईश्वर की सच्चे मन से भक्ति करते हैं तो ईश्वर उन पर कृपा करते हैं, उन पर प्रसन्न हो जाते हैं और उन्हें गले लगाते हैं। इस तरह निम्न जाति के उन लोगों का समाज में फिर आदर होने लगता है। रैदास ने अपने स्वामी को किन किन नामों से पुकारा है? उत्तर लिखेंगे, रैदास ने अपने स्वामी को लाल, गरीब निवाज, गोसाई गोसाई, गोविंद, हरजीव आदि नामों से पुकारा है। अगला प्रश्न, जो अंतिम प्रश्न भी है, रैदास के पदों का केंद्रीय भाव या प्रतिपाद्य भी पूछा, उसका भी वही मतलब है बच्चों, प्रतिपाद्य या मूल भाव लिखिए। रैदास नाम से प्रख्यात प्रख्यात यानी प्रसिद्ध संत रविदास कबीर के समान ही संत कवि हैं। पाठ्य पुस्तक में संकलित पदों में कवि ने परमात्मा की महिमा का यानी ईश्वर की महिमा का गुणगान किया है। पहले पद में कवि ने अपने इष्ट अर्थात प्रभु अपने आराध्य को याद करते हुए उनसे अपनी तुलना की है और स्वयं को ईश्वर का अन्य भक्त कहा है। उन्होंने विभिन्न प्रकार से अपनी और अपने अपने साथ ईश्वर की तुलना की है और स्वयं को उनका तुच्छ भक्त कहा है। दूसरे पद में कवि ने ईश्वर को दीन दयाल, कृपालु, निडर और सर्वशक्तिमान कहकर उसका गुणगान किया है। निम्न जाति के जो लोग ईश्वर की सच्चे मन से भक्ति करते हैं उन पर वह अपनी कृपा बरसाता है और इस तरह समाज में लोग जब ये देखते हैं कि इस पर ईश्वर की कृपा हो रही है तो फिर लोग उसका सम्मान करने लगते हैं। इस तरह प्रभु उन्हें समाज में सम्मान दिला देते हैं। बच्चों, मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा। बच्चों, और चैप्टर्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप उन्हें जरूर देख लें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। बच्चों, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर दीजिए, मुझे इंतजार रहेगा। धन्यवाद प्यारे बच्चों।